तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले 8-9000 में मिलने वाले Best Matters के बारे में तो अगर आप 8-9000 में Best Matters ढूंड रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हो सकती है Basically इस वीडियो में हम बात करने वाले Sleepy Head के Flip Dual Comfort Matters के बारे में और Wake Fit के Dual Comfort Matters के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे के Basic Features के बारे में Different Lairs के बारे हैं, Hitting Issues के बारे में और काफी सारी चीज़ों के बारे में And हाँ, Last में हम Conclude करेंगे कि आपको इस Matters के साथ जाना चाहिए कि नहीं And जो इन दोनी कंपनी के जो 12-13,000 में मिले वाले Orthopedic Memory Foam Matters देखने को मिल जाते हैं उनसे भी थोड़ा बात Last में Compare करते हो चलेंगे बाकि अगर आपको किसी भी Matters को खेंदे का mood बन जा इस वीडियो को देखने के बाद तो Matters की Best Purchasing Link आपको Description में देखने को मिल जाएगी तो देखो यह जो दोना ही Matters आपको देखने को मिल जाते हैं यह दोना ही Dual Comfort Matters है मतलब कि आपको इनमें 2 साइट देखने को मिल जाती है एक साइट साफ्ट है और एक साइट थोड़ बहुत मिडियम फर्म है लेकिन इन दोनी Matters को compare करने से फ़यले इन दोनी Matters के थोड़ बहुत basic features को जान लेते हैं तो शुरुबात करते है Sleepy Head के Flip Dual Comfort Matters से तो देखो यह जो Sleepy Head का Flip Dual Comfort Matters है ना यह आपको 8-9 सार में देखने को मिल जाता है 5 साल की warranty के साथ और हाँ यहाँ यहाँ पर नाम से ही clear है कि इसमें आपको 2 साइट देखने को मिल जाती है पहली Soft Side और दूसरी Medium Firm Side और हाँ यहाँ यहाँ पर में clear कर दू कि यह जो Medium Firm ही बहुत ज़्यदा Hard नहीं है और बहुत ज़्यदा Soft भी नहीं है कि इहाँ थोड़ा बहुत Medium Firm है मतला Soft से थोड़ा बहुत Hard तो फिलाल शुरुवात करते हैं इस mattress के basic features के बारे में तो देखो यह जो mattress है ना इसमें आपको काफी सारे different bed sizes के option देखने को मिल जाते है जैसके single, double, king size, queen size लेकिन हाँ अगर आपको यहाँ पर अपने bed के हिसाफ से customization कराना है यह जो 6 inches की thickness का mattress है नहीं generally जातर लोगों को जम जाता है लेकिन हाँ अगर आप यहाँ पर 8 inches thickness mattress के साथ जाना चाते हैं तो मैं आपको suggest करना चाहूँगा कि आप dual comfort mattress की बजाए 12-13000 में जो आपका memory foam based mattress देखने को मिलता है आप उनके साथ जा सकते हैं इसकी उन दोनों करपाइस आपको almost similar ही देखने को मिलेगा और उनमें आपको ज्यादा बहतर quality देखने को मिल जाएगा अब बात कलते हैं इस लिप है फिलिप dual comfort mattress की different layers के बारे में तो देखो यहाँ पर आपको दो layer देखने को मिल जाती है पहली layer जो आपको देखने को मिल जाती है और यह जो बाखी जो फों की quality बगएर ने इसकी बारे में conclusion में डेटेल में बात करेंगे इसको थोड़ए बहुत compare करेंगे जो आपको 12 से 13 सब में memory देखने को मिल जाता है, यहाँ यहाँ पर एक काफी ज़्यादा important बात है, काफी ज़्यादा confusion देखने को मिलता है लोगों में, कि यह जो short foam है इस mattress में जो कि आपको top cube पर देखने को मिल जाता है, यह को memory foam नहीं है, तो इससे confused मत दोना कि अगर यह short foam है, यह simple short foam है, यहाँ बा इसमें आपको zipper cover देखा तो रखा है, लेकिन मिलता नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि अगर zipper cover मिलता भी तो वह waterproof नहीं होता है, तो यहाँ पर आपको zipper cover अरड़ी देखने को नहीं मिलता है, तो हाँ यह एक reason हो जाता है कि आपको mattress protector के साथ जाना चाह मैं पहली बता दो कि मैंने best mattress protector link already description में डाल रखिया, अब बात कर रहती है, इस dual comfort mattress के firmness के बारे में तो देखो, जैसकि मैं आपको आपको 2 side देखने को मिल आते, soft and medium firm, तो अगर आप एक थोड़बो soft side या medium firm side mattress जूण रहे हैं, तो यह काफी जादा बहुतर option बन जाता है, लेकिन हाँ यह जो medium firm है, बहुत जादा hard नहीं है, और बहुत जादा medium firm भी नहीं है, यह थोड़बो soft side में, अगर इसकी firmness को 12-13000 में मिल वाली memory foam mattress से compare करें, तो हाँ उससे थोड़बोध कम है, बाकि इसकी firmness को लेकर एक और सवाल काफी जादा लोग पूछते हैं, कि यह मैटर्स सोने के लिए तो ठीक है, लेकिन क्या हम इसकी उपर बैट कर काम कर सकते हैं, क्या यह बहुत जादा soft technical sink तो नहीं कर जाएगा, तो देखो यह जो soft side है, इसमें आपको बैटने में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती, क्योंकि यह थोड़बहुत soft है, तो इसमें आप आपने बाकी वीडियो में भी बात की है, देखो ही जो जितने भी memory foam based या फिर foam based mattress होते हैं, इसमें आपको hitting issue देखने को मिल जाता है, जातर गर्मी के समें, लेकिन बाकी मौसा में almost chill and tension मतलो, और बाकी basic information के बारे में तो हम अल्रेडी बात करी चुके है, कि यह mattress आपको 8-9000 में देखने को मिल जाता है, पांच साल की warranty के साथ, एन हाँ यह जो mattress अने आपको compress form में pack होकर देखने को मिलेगा, एन हाँ इसमें भी आपको 100 nights की trial period देखने को मिल जाती है, यहाँ पर warranty को लेकर और trial period को लेकर एक और confusion है, जो कि लोग के मन में बना रहता है, कि भाई अगर हम Amazon से या फिर Flipkart से mattress order करते हैं, तो यह warranty या फिर 100 nights का trial period क्लेम कैसे करें, तो देखो यह कफे जएदा simple है, warranty को claim करने के लिए, आफिर 100 nights के trial period को claim करने के लिए, आपको simple अपने mattress की company के official website की उपर जाना है, और warranty वाले section में जाके अपने mattress की detail को डालना है, बस, इतना ही करना अब जो next number की उपर 8000 के अंदर dual comfort mattress आता है, वो है wake fit का dual comfort mattress, देखो इस mattress के जो आपको feature देखने को मिलते हैं, वो almost similar है, जो कि आपको sleepy head के flip dual comfort mattress में देखने को मिल जाते हैं, बस थोड़ा बहुत 19-20 का अंतर है, बाकि अगर इसके basic feature की बात करें, तो यह mattress भी आपको 8000 के आस systemization करवाना चाते हैं, तो आपको इनकी official website की पर जाके order को place करना पड़ेगा, बाकि यह mattress भी आपको different thickness के option में देखने को मिल जाता है, जिसकी 4 inches, 5 inches और 6 inches, और यह बातों मैं अगर इस mattress के different layers की बात करें, तो यहाँ पर में एक बात बताना चाहूँगा, वो कि जो foam की quality यह अंदाजा लगा सकते हैं, कि इसकी quality almost same है, जो कि आपको sleepy head के flip dual comfort mattress में देखने को मिल जाती है, बाकि इसमें भी आपको उपर की तरफ mesh cover देखने को मिल जाता है, जो कि again वही white color option में available है, एन हाँ इसमें भी आपको zipper cover देखने को नहीं मिलता है, तो हाँ इसके साथ भी आपक perfect medium firm नहीं है, तो हाँ यहाँ पर firmness को लेकर और quality को लेकर almost same ही है दोनों mattress, बाकि अगर यहाँ पर heating issue की बात करते हो देखो, यह foam based mattress है, तो हाँ इसमें भी आपको heating issue देखने को मिल जाएगा, जातर गर्मी की समय, क्या कर सकते है, foam based जितने भी mattress थे नहीं, उन सम में आपको heating issue कर देखने को मिल जाते है, पंगा, अगर आप heating issue से बचेना चाते है, तो मैं आपको suggest करना चाहूँगा, कि आप latex mattress को consider कर सकते हैं, वो heating issue की मामले में, और perfect firmness की मामले में, काफी ज़्यादा बहतर option wise एक है, हमने अल्री बहतर latex mattress की वीडियो बना रखी, जो कि आपको 15, 2000 से देखने को मिल जाते हैं, तो हाँ, उसे भी आप checkout कर सकते है, चैनल पेज की पर जाकर, बाकि यहाँ पर दोनों ही company के dual comfort mattress related, एक और बात कफी जाता है, कि foam based होने की कारने, इसमें भी आपको motion isolation का feature देखने को मिल जाता है, जो कि आपको generally memory foam based mattress में देखने को मिल जाता है, यह है कि एक side का motion एना, वो दूसरे side transfer नहीं होगा, तो यहाँ पर mattress की उपर अगर एक side बंदा बहुत ज़्यादा करवटे बगारा बदल रहा है, तो वो दूसरे side की बंदे की नींद को खराब नहीं करेगा, तो हाँ, यह जो motion isolation का feature है, काफी, काफी ज़्यादा effective हो जाता ह mattress से यह भी आपको compress form में देखने को मिल जाता है, सासाल की warranty के साथ, एन हाँ, इसमें भी आपको 100 Nights का trial period देखने को मिल जाता है, तो आप बात कर देते conclusion की बारे में, जिसमें हम overall सारा conclude करेंगे, लेकिन हाँ, अगर आप यहाँ तक आ गया है, तो मैं आपसे request करना चाहँग एन हाँ, यहाँ आपको सस्ते का मतलब बहुत ज़्यादा सस्ता नहीं है, बस 200-300 का ही फरक है, एन हाँ यहाँ आपको वेकफिट में आपको warranty भी थोड़ी बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है, तो अगर वन लैंड में conclude करना चाहँए, तो यह दोनों ही mattress काफी ज़ इसमें जो memory foam इसमाल किया गया है, यह जो soft foam है, यह memory foam नहीं है, तो हाँ इसे confuse मत होना, एन हाँ वाई दूसरी तरफ यह जो memory foam based mattress है, जो कि आपको 12-13000 में देखने को मिल जाते हैं, इसमें जो memory foam इसमाल किया गया है, वो 55 density का है, तो हाँ आप इससे अंदाजा लगा सकते है कि इसमें जो आपको foam देखने को मिल जाते है, वो काफी ज़्यादा बहतर quality का है, और इसमें जो आपको firmness देखने को मिल जाती ही, body support देखने को मिल जाते है, ज्यादा better as compared to 8000 में जो foam based mattress आपको देखने को मिल जाते है, तो हाँ हम इसे conclude कर सकते हैं, कि अगर आपका budget 8000 है बिल्कुल मत बोलना, तो यही था detail review about 8000 में मिलने वाली दोनों ही company के dual comfort mattress के बारे में, बाकि अगर आपको mattress देखने वीडियो देखने तो आप हमारे चैनल को join कर सकते हैं, बाकि मिलत अगली वीडियो में एक नए mattress के साथ, तब तक के लिए, गुडबाए.